तो यह next example है power पर एक बार wash करके आप try कर लीजिए फिर मेरा solution देखा ठीक है चलिए देखते हैं और 220 volt 1000 volt बल्क तो यह बल्क पर रेंडिंग है 220 volt 1000 volt यानि कि अगर हम बल्क को 220 volt का supply देंगे देन वो power कितना consume करेगा तब उसका power consumption रहेगा 1000 volt और कभी voltage कम हुआ तो energy नहीं मिलेंगी तो power भी कम consume होता है जैसी यहां बुला है कि अगर हम उसको 110 volt पू लगा देंगे तो power कितना consume होता है तो तो देखो so long as the physical state of a conductor remains safe its resistance remains safe यानि कि यह जो bulb है इसके filament का length और area of cross sectional material यानि कि rho L और A क्या यह बदल रहे हैं नहीं तो इसका R क्या है same तो सिर्फ change क्या हो रहा है V इसलिए हम power का formula कौन सा use करेंगे V square upon R और बल बल अगर वहीं रहे है पस voltage हम कम कर रहे है तो power कितना रहेगा तो पताइगे R सेम है अगर R सेम है तो इस अगर इस इंडिकेट आट कि power is entirely proportional to V square so power consumption in second case to power consumption in first case would be equal to voltage in second case upon voltage in first case square what is the voltage in second case they said 110V what is the voltage in the first case 220V और हमको पता है 220V दिये तो power कितना बंजी होंगा 1000 हमको पता है 00 के cancel 11 months are 11,2's are 22, 1 by 2 का square कितना 1 by 4 तो power भी कितना हो जाएगा जो पहले था उसका 1 fourth यानि कि 215 watt बहुत सारे स्टूडट ये सोचते है कि voltage आदा हो गया तो power भी आदा हो जाएगा पावर वी स्वार अपो आदा होता है अब आप खाशारे स्टूडट ये भी सवाल पुछते है कि power V into IQ नहीं लिया तो देखो यह ओंस लोग वैलिट नहीं होगा ना बल्ग तो सेम है अगर हम V को आदा कर रहे तो आई भी क्या हो जाएगा अगर आदा आदा हो जाएगा तो सेम रेजिसंस के लिए डवर हो जाएगा यह कुछ करेगी कि है यह नहीं वी स्कूर पाया ओके थैंक्यू